देखिए, सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास, ये प्रधानमंत्री भी कहते हैं, हमारी भूमिका वही है। और जहाँ तक हम लोग जिस कन्विक्शन से हम बड़े हुए हैं कि जात, पंथ, धर्म, भाषा, सेक्स और पार्टी किसी भी निकष पर हम डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे। और इसीलिए मैं हाईवे बना रहा हूँ तो यहाँ तक एक कॉन्स्टिट्यूंसी में करो और फिर छोड़ दो, ऐसा नहीं होता है। अगर मुझे कश्मीर से कन्याकुमारी हाईवे बनाना है और मैं बना रहा हूँ तो जो जो कॉन्स्टिट्यूंसी जाता है वहाँ रास्ता बनाना पड़ता है। तो मेरे यहाँ कई अलग अलग सांसद भी आते हैं, अलग अलग पार्टी के आते हैं। और मेरी सोच यही है कि जो काम हो सकता है, नियम में बैठता है, और सबका करना चाहिए, वही मैं प्रयास करता हूँ। और लोकतंत्र में यही अपेक्षा है। अटल बिहारी वाजपेयी जी अक्सर कहते थे कि मतभेद हो सकते हैं, मतभिन्नता हो सकती है, पर मनभेद नहीं होनी चाहिए। और आज हमारे देश में मतभिन्नता ये लोकतंत्र के लिए आवश्यक भी है, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है, पर मत शून्यता ये हमारी समस्या है। जो भी पार्टी में उस पार्टी की विचारधारा के साथ, कन्विक्शन के साथ, चाहे जीत हो चाहे हार हो, खड़े रहना ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। मुझे याद है कि मैं इमरजेंसी के खिलाफ जब राजनीति में आया और जयप्रकाश जी के नेतृत्व में मैंने इस कार्य की शुरुआत की, तो हमें अनुकूल परिस्थिति नहीं थी, पर हम प्रतिकूल परिस्थिति में काम करते रहे और करते करते एक दिन अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बने। आज Modi जी पिछले दस साल से देश में राज कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से जनता अवसर देती है, पर उसके लिए पेशेंस रख के मेहनत करना पड़ता है।
ये मत शून्यता की बात आपने रामनाथ गोयनका अवार्ड में भी कही थी, ये बिल्कुल सही बात है। ये कांग्रेस पार्टी आपको लगता है कि मत शून्यता की तरफ जा रही है और उनका फ्यूचर क्या होगा अगर इस तरह चलता रहा तो?
ये मैं अक्सर एक बात पर विश्वास रखता हूँ कि कोई पार्टी को उनके बारे में मैंने कहने के बजाय उन्होंने आत्मपरीक्षण करना चाहिए। जहां तक मैं लोकतंत्र के एक कन्विक्शन के साथ लोकतंत्र पर आस्था रखने वाला कार्यकर्ता हूं, मैं ये चाहता हूं कि I am very much proud of my conviction. मैं कभी छुपाता नहीं कि मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं। राष्ट्रवाद, good governance and development and Antyodaya, ये हमारा सामाजिक आर्थिक चिंतन हमारा उद्दिष्ट है और हम राजनीति इसी उद्दिष्ट को पूरा करने के लिए कर रहे हैं। राष्ट्रवाद के रूप में इस राष्ट्र को सुखी, समृद्ध, संपन्न बनाना, विश्वगुरु बनाना, वर्ल्ड की तीसरी अर्थव्यवस्था बनाने का हमारा सपना है। और आर्थिक दृष्टि से गांव, गरीब, मजदूर, किसान का कल्याण करते हुए हम देश के विकास को आगे लेकर जाएं, हम रोजगार की निर्मित करें, गरीबी दूर करें और देश का विकास करें।